तो आज के इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे Step By Step प्रोसेस कि अपना PAN Aadhaar से Link कैसे करें। तो हम लोग आ गए हैं अपने इनकम टैक्स के ऑफिशियल वेबसाइट पे income tax dot G O V dot in. आप गूगल या क्रोम में सर्च करेंगे income tax dot G O V dot in तो आपके सामने ये स्क्रीन अपीयर होगा। इसमें आप होम स्क्रीन में जाएंगे। होम टैब में जाने के बाद यहाँ पे आपके पास थर्ड ऑप्शन आएगा Link Aadhaar. Link Aadhaar में आप जब क्लिक करेंगे तो आपके पास एक नया स्क्रीन आएगा। ये स्क्रीन कुछ ऐसा रहेगा, Link Aadhaar. यहाँ पे आप अपना PAN नंबर डालेंगे जो आपको ये रेड बॉक्स में दिख रहा है। यहाँ पे आप अपना PAN नंबर डालेंगे और फिर Aadhaar number डालेंगे और यहाँ पे नीचे वैलिडेट का ऑप्शन आएगा तो आप वैलिडेट करेंगे। जैसे ही आप वैलिडेट पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक पॉपअप आएगा, इसमें लिखा रहेगा payment detail not found for this PAN. तो आप नॉर्मली यहाँ पे continue to pay through e pay tax में क्लिक करेंगे और आगे जब इसको क्लिक करेंगे तो कंटिन्यू करने के बाद यहाँ पे ये टैब आ जाएगा e-Pay Tax का। जैसे ही e-Pay Tax का टैब आएगा तो यहाँ पे आप देखेंगे कुछ फील्ड है जो आपको फिल करना है, जो रेड बॉक्स में है। पहला ये आपको अपना PAN नंबर डालना है यहाँ पे, फिर उसको वही PAN को कंफर्म करना है और फिर आपको एक अपना mobile number डालना है जिस पे ओटीपी आएगा। आप ये अपना mobile number यहाँ पे डाल देंगे, PAN डाल देंगे और PAN को कंफर्म कर देंगे और कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे तो आपके पास वो एक कंफर्मेशन आएगा, you have successfully validate through mobile OTP, click continue to make a new payment. जैसे ही आप वहाँ पे कंटिन्यू करेंगे तो आपके मोबाइल पे एक ओटीपी आएगा। आप ओटीपी ऐसे ही डालेंगे तो ये आपका PAN नंबर और आपका नेम के साथ ये पॉपअप आएगा कि आपने वेरीफाई सक्सेसफुली कर दिया है अपने ओटीपी से। अब जब आप कंटिन्यू करेंगे तो फिर आपके पास एक नेक्स्ट स्क्रीन आएगा। ये स्क्रीन कुछ ऐसा रहेगा, e-Pay Tax. इसमें ध्यान देने वाली ये चीज़ है कि आप इनकम टैक्स वाला ही टैब को सिलेक्ट करके प्रोसीड करें। यहाँ पे और भी अदर ऑप्शंस रहते हैं, लेकिन आप इसमें सेलेक्ट करिएगा इनकम टैक्स जो रेड बॉक्स में टैब है। जैसे ही इनकम टैक्स सेलेक्ट करके प्रोसीड करेंगे तो प्रोसीड करेंगे तो आपको ये नया टैब पे लेके जाएगा, नया स्क्रीन पे ले जाएगा, जो कुछ ऐसा है। यहाँ पे दो चीज़ ध्यान में रख के अच्छे से देख के करना है। पहला असेसमेंट ईयर, जो अपना जो असेसमेंट ईयर है वो 23-24 होगा। इसको अच्छे से ध्यान दीजिएगा क्योंकि अपना जो फाइनेंशियल ईयर है वो 22-23 है और असेसमेंट ईयर 23-24 है। तो आप यहाँ पे जो भी सिलेक्ट करेंगे वो 23-24 असेसमेंट ईयर सिलेक्ट करेंगे। और type of payment minor head में आप सिलेक्ट करेंगे अदर रिसिप्ट 500। ये दो चीज़ को आप ध्यान से अच्छे से सिलेक्ट कर लीजिएगा देख के। इसके बाद जैसे ही कंटिन्यू करिएगा तो ये आपको न्यू पेमेंट के स्क्रीन पे लेके जाएगा। यहाँ पे न्यू पेमेंट के स्क्रीन पे लेके जाने के बाद आप ज़रूर से कंफर्म कर लीजिएगा कि यहाँ पे जो थाउजेंड रुपये का फ़ाइन के साथ thirty first March last date है वो अदर पे ही हो।
क्योंकि आप ऊपर अदर सेलेक्ट किए हुए हैं इसीलिए आपको यहाँ पे अदर में ही आ गया है। आप लेकिन एक बार कंफर्म कर ले कि ये अदर में ही थाउजेंड है, ये ना ही टैक्स में होना चाहिए। फर्स्ट ऑप्शन टैक्स है, सेकंड सरचार्ज है, थर्ड सेस है, फोर्थ इंटरेस्ट है और फिफ्थ पेनल्टी है। ये सारे में नहीं जाने जाना चाहिए, ये अदर में ही होना चाहिए। इसको आप कंफर्म कर लेंगे और कंटिन्यू करेंगे। जैसे ही आप कंटिन्यू करेंगे तो ये आपको यहाँ पे कंटिन्यू है, जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करके कंटिन्यू करेंगे तो ये आपको एक नए टैब पे ले जाएगा, चालान के टैब पे, जहाँ पे आपको अपना पेमेंट करेंगे थाउजेंड रुपये का। ये बैंक का जो अपना वेबसाइट होता है वहाँ पे वो आपको रिडायरेक्ट कर देगा। जैसे आप वहाँ पे रिडायरेक्ट होंगे, देखिए यहाँ पे लिखा है चालान नाउ, जैसे कंटिन्यू करेंगे now challan will be generated on the next screen. जैसे कंटिन्यू करेंगे नेक्स्ट स्क्रीन में आपका मोड ऑफ पेमेंट, या आप पेमेंट कैसे करेंगे, यहाँ पे आपको दो तीन ऑप्शन मिलेगा पेमेंट करने के लिए। आप नेट बैंकिंग से पेमेंट कर सकते हैं, आप डेबिट कार्ड से पेमेंट कर सकते हैं और आप यूपीआई से भी पेमेंट कर सकते हैं। जैसे ही वहाँ पे आप पेमेंट करके कंटिन्यू करेगा तो आगे ये स्क्रीन आएगा। आप वापस से फिर होम टैब में आ जाएंगे यहाँ पे और फिर वही सेम प्रोसेस में आएंगे। थर्ड ऑप्शन रहेगा Link Aadhaar. Link Aadhaar में फिर वापस से क्लिक करेंगे। Link Aadhaar में क्लिक करने के बाद फिर वापस से वही स्क्रीन आएगा। यहाँ पे अपना PAN डालेंगे और आधार डालेंगे। जैसे PAN आधार डालने के बाद आप वैलिडेट पे क्लिक करके वैलिडेट करेंगे तो ये आपको नए स्क्रीन पे लेके जाएगा। उस बार क्या आया, वैलिडेट किए थे तो वो पेमेंट के लिए लेके गया था, लेकिन इस बार हमारा क्या पेमेंट डन हो गया है तो ये हमारा हम मुझे पेमेंट वाले पे ना ले जाके ये आपका आ गया Link आधार पे। ये Link आधार वाले स्क्रीन पे जैसे ही ओपन होगा तो आपका यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है नेम एज पर आधार। इस बॉक्स में आपको वही नाम डालना है जो आपके आधार में है। तो आप यहाँ पे अपना नाम डाल देंगे और एक वैलिड mobile number डाल देंगे जिस पे ओटीपी आएगा। यहाँ पे दो चीज़ें ध्यान रखने के लिए ये है कि I have only year of birth in Aadhaar card. बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनके आधार कार्ड में सिर्फ ईयर दिया हुआ है, पूरा डेट ऑफ बर्थ नहीं है। तो आप इसमें भी क्लिक कर देंगे और इसमें भी क्लिक कर देंगे और Link आधार पे क्लिक करके कंटिन्यू करेंगे। जैसे Link आधार पे क्लिक करके कंटिन्यू करेंगे तो आपके पास ये फिर नया एक स्क्रीन आएगा जिसमें आपका ओटीपी आएगा। जो ऊपर आप mobile number डाले रहेंगे उस mobile number पे ओटीपी आएगा। उस ओटीपी को यहाँ पे डाल के आप वैलिडेट करेंगे। देखिए इस पर दो चीज़ ध्यान देने के लिए है, एक ये तीन अटेम्प्ट के लिए ही है, तीन अटेम्प्ट से ज़्यादा करेंगे तो फिर ये फर्दर आपको वेट कराएगा और इसका एक्सपायरी टाइम रहता है पंद्रह मिनट। तो आप अपना ओटीपी डाल के यहाँ पे वैलिडेट करेंगे। जैसे वैलिडेट करेंगे तो आपके पास एक मैसेज आ जाएगा, एक मैसेज रहेगा। ये मैसेज यही रहेगा कि your request of Aadhaar PAN linking has been sent to U I D A I for validation, please check the status later by clicking on Aadhaar link status link on home page. मतलब ये यही बता रहा है कि आप जो ओटीपी डाल के वैलिडेट कर दिए है तो ये हमने प्रोसेस कर दिया है U I D A I के पास, आप कुछ टाइम के बाद चेक कर सकते हैं।
ये कंप्लीट होने के बाद हम लोग वापस से फिर होम स्क्रीन में आएंगे और यहाँ पे वही थर्ड ऑप्शन देखेंगे, Link आधार स्टेटस, जो रेड बॉक्स में है, इसमें क्लिक करेंगे अपना आधार का स्टेटस देखने के लिए। क्लिक जैसे करेंगे ये आपको नए टैब पे लेके जाएगा, वही सेम टैब रहेगा जहाँ पे आप देखेंगे कि अपना आपको PAN नंबर डालना है और Aadhaar number डालना है और चेक करना है व्यू Link आधार स्टेटस। तो यहाँ पे जैसे ही क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपके पास ये पॉपअप आएगा जिसमें लिखा रहेगा your Aadhaar PAN linking request have been sent to U I D for validation, please check the status later by clicking. मतलब आपका वो जो है वो चला गया है, आप कुछ समय के बाद जाके चेक कर सकते हैं, आपका आधार और PAN Link हो जाएगा। और जब आप कुछ समय के बाद चेक करेंगे तो आप वही फिर से वापस से वहीं पे जाके Link आधार स्टेटस में जाके यहाँ पे PAN और आधार डालेंगे। जैसे ही आपका वो Link हो जाएगा तो आपके पास ये पॉपअप आएगा, your PAN this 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 is already link to the given Aadhaar this this this. बस आपको कुछ नहीं करना रहेगा, वही सेम स्क्रीन में आके PAN नंबर डालना है, Aadhaar number डालना है और Link को वेरीफाई करना है, व्यू Link आधार स्टेटस को चेक करना है। तो ये मैसेज जैसे ही आ गया मतलब आप समझ लीजिए कि आपका जो PAN है वो आधार के साथ Link हो गया है। Thank you.